हेलो सब्सक्राइब इसमें आप लोग का स्वागत है और दोस्तों आज इंडिया में फाइनली सैमसंग ने अपने गैलेक्सी M30S और M10S को जो वो लाउच कर दिया है जी हाँ यह सिफ ऑनलाइन ओनली स्मार्टफोन से सैमसंग के जो सैमसंग ने M10 और M30 के ऊपर लाया है और इन में आपको काफे सारे नए फीचर्स मिलते हैं जो इस बार सैमसंग ने एड़ किया है जो वर्थ अपग्रेटिंग है वो क्यूँ वह आपको यहाँ पर इस वीडियो में बताऊंगा वैसे M10S के ओपर तो मेरे डेडिकेड़ वीडियो बन बेस है और एक 6122 पे आपको मिलता है अगर दोस्तो 15,000 की नीचे इसकी प्राइस होती है यह बहुत ही जबर्दस फोंद हो सकता है यह वीडियो दोस्तों आप देखते रहे इस वीडियो में आप लोग को सैमसंग गलक्सी M30S की सारे जानकर यहाँ पर दे रहता हूँ तो पीछे की दरफ देखेंगे दोस्तों आपको यहाँ पर सारी हाइलेटिंग फीचर जो वो मेंचिन की गई है वो आपको मैं यहाँ पर भी बता दूगा और एक और चीज दोस्तों सैमसंग के स्पार्टफों की सार वैल्यूस होती है वो बहुत कम होती है इसकी भी आपको ज तो आपको यहाँ पर जो कलर्स मिलेगा वो बहुत ही कमाल का मिलेगा सैमसंग की सूपर एमिलेट डिस्प्ले तो इसमें कोई डाउट नहीं है 19.5-29 का आपको एसपेक रिशू मिलता है और आपको यहाँ पर 91% स्क्रीन टू बाइड रिशू मिलता है तो आप बैजल देख उसको GPU में काफे अच्छी इंप्रूमेंट्स देखने को मिलती है वैसे CPU से में 2.3 GHz के उपर यह 10NM पर मिलता है और 4 Cortex A73 और 4 Cortex A53 पर मिलते है GPU की बात करें दोस्तों तो 9610 से उन्होंने इसको इंप्रूफ कर दिया है तो यहाँ पर अब जो आपको इसमें परफॉर्मेंस मिलेगी अगर आप उसको 9610 से कंपेर करते है वो यहाँ पर आपको बैटर मिलेगी उसके लाव आपको यहाँ पर सूपर स्टेडी वीडियो मोड भी मिलता है जिसमें आपको वीडियो में बहुत ही अच्छी स्टेबलेक्शन मिलेगी super slow motion भी मिलता है जी हाँ super slow motion भी यहाँ पर आपको देखने को मिलता है साथ में आपको यहाँ पर night mode मिलता है और आपको AI scene detection मिलता है मतब 20 अलग लग scenes को यह detect करता है तो यह भी उन्होंने काफी बड़ी आस में add कर दिया है आपको 8MP का ultra wide sensor मिलता है जो 123 degree field of view के साथ में जो काफी ज़्यादा wide है और उसके लाव आपको 5MP का depth भी यहाँ पर provide कियागा है वैसे camera बहुत impressive rear का मैं आपको इस वीडियो में आने वाले समय में samples दिखा दूँगा उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर 16MP की आपको selfie मिलती है यहाँ पर F2.0 का aperture, portrait, beauty सब कुछ मिलते है और यहाँ पर आप full HD video बगरा भी निकाल सकते है अब यहाँ पर दोस्तों बैटरी के बात करें तो यह phone का main highlighting feature है आपको 6000, 6000 image की बैटरी मिलती है जो बहुत बड़ी बात है और obviously 10NM का processor, super AMOLED display 6000 image की बैटरी जो combination आप देख सकते है कितना बड़ी है जो आपको बहुत ही जबर्दस यहाँ पर backup जो वो देखने को मिलेगा तो गुचिस तरह रगेगा दोस्तों यह spec से हमने box को open कर दिया था फटावर से हम phone को यहाँ से बाहर निकाल देते और आप देखेंगे आपको वो काफी बड़ी है यहाँ पर देखने को मिलेगा उसके अलावाद दोस्तों यह considering 6000 image की वेटरी है उसके बावजुद भी आपको 188 grams का मिलता है और आपको 8.9 mm की थिकनेस पर मिलता है imagine दोस्तो 6000 image की वेटरी है लेकिन फिर भी उन्होंने इसकी वेट और थिकनेस को मेंटीन किया है तो साइड में रखते दोस्तों देखते कि आपको और क्या कुछ मिलता है तो सबसे पहले यहाँ पर यह है चार्जर दोस्तों यह 15W का फास्ट चार्जर है जो back case तो यहाँ पर नहीं है फिलाल के लिए लेकिन आपको को documentation यहाँ पर आप देख सकते है इसके अंदर मिलते है जो कुछ इस तरह की का है यह दोस्तों box content फटावट से आते हम हमारे phone की तरफ तो यहाँ पर दोस्तों हमारे phone की तरफ आप एक और microSD card लगा सकते है right में देखेंगे आपको यहाँ पर power button और volume up and down की आपको key मिलती है और उपर की तरफ देखेंगे आपको यहाँ पर secondary mic hole मिलता है तो दो आपको mic hole मिलते है इसके अंदर और कुछ इस तरह की का है और यहाँ पर दोस्तों हमारे phone की तरफ आप देखेंगे हमने इसको boot कर दिया और आप देखेंगे display आपको काफी बड़िया देखने को मिलता है और left और right के अगर आप bezels देखेंगे वो आपको काफी कम देखने को मिलते है यह उपर भी काफी अच्छे से maintain के है नीचे आपको हलकी से चिन देखने को मिल जाते है और यह देखेंगे interface आपने देखकी पैचान क्या होगा यह आपको one UI पर मिलता है हम जाते about के अंदर आप देखेंगे और नीचे जाते software information में आप देख सकते है यह उपर one UI version 1.5 N.9 पर आपको out of the box मिलता है अच्छी बात है one UI बहुत ही fast है दोस्तों और one hand use के लिए आपको बहुत ही अच्छी चीज़ देखने को मिलती है उसके लाब बहुत सारे नए features उनने दिया है आपको यहाँ पर digital well-being बगएरा मिल जाता है वेसे आपको fingerprint scanner पीछह मिलता है face unlock मिलता है आपको टेक्ट करते हो यह लेखिंगे मैं touch करता हूँ बहुत हैं अच्छा लगा काफी fast आपको यहाँ पर face unlock को देखने को मिलता है आप दोस्तो फाइनली कुछ और आपको important चीज़े बता रहे तो आप देख सकते अगर मैं wideband support की बात करूँ तो आप देखिंगे आपको wideband L1 यहाँ पर out of box मिलता है तो amazon, netflix के HD contents अगर आपको stream करना है तो आप यहाँ पर कर सकते हैं आपको camera to API भी यहाँ पर मिलता है google camera का support म मिलता है तो यह भी बहुत ही अच्छी चीज़ उन्हों यहाँ पर आपको provide करिए तो कुछ इस तरह किए काफी fluid है काफी fast आप देख सकते हैं और उसकी अलगा दोस्तो फाइनली में बात करता हूं उसकी camera की आप देख सकते इंटरफेस आपको कुछ इस तरह की का मिलता है जहाँ पर बहुत सारी चीज़ आपको यहाँ पर करने के लिए मिलते हैं नीचे काफी सारे आपको options दिया है super slow motion slow motion यह वो बहुत कुछ मिलता है और अगर मैं video में जाता हूं दोस्तो तो उपर की तरफ में rear camera में जाता हूं आपको दिखा देता हूं यहाँ आपर आप आपको यहाँ पर काफी कमाल के निकल कर आए और जो detailing है वो आपको यहाँ पर काफी बढ़िया मिलती है colors वगरा सब कुछ आपको यहाँ पर काफी कमाल के देखने को मिलते हैं तो rear camera दिन में काफी अच्छा चलता है उस आपको बिल्कुल भी इसमें को problem नहीं होगी उसके अगर मैं night की बात करो तो night में भी आप देख सकते हैं आपको काफी decent pictures यहाँ पर निकालने को मिलती है इसमें obviously आपको dedicated night mode मिलता है तो उसका भी आप यहाँ पर अच्छे से फाइदा उटा सकते है super steady video mode की बात करें तो आप देख सकते है यह randomly मैंने इस एक video निकाला था इस mode mode को on करके तो आप देख सकते हैं वह वैसे आपको यहाँ पर काफी बढ़िया देखने को मिल जाता है वैसे super slow motion भी है जी हाँ तो यह भी आप देख सकते है super slow motion वारा shot जो काफी cool लग रहा है अच्छी detailing है तो यहाँ पर भी आपको कोई issue नहीं आएगा selfie के बात करें 16 Megapixel की selfie है दोस्तों आप देख सकते हैं काफी बढ़िया यहाँ पर selfie आईए और इसमें जो background में बोके हो देखेंगे कितना अच्छा निकलता है वैसे एक अच्छी चीजी है दोस्तों कि आप बोके को adjust कर सकते हैं चाहे वो rear हो या फिर selfie हो दोनों में यहाँ और बोके को adjust कर सकते हैं तो यह भी आपको काफी कमाल की चीज यहाँ पर देखने को मिल जाती है फाइनली दोस्तों बात करता हमें अपनी conclusion की तो आप देख सकते हैं Samsung Galaxy M30S काफी अच्छा improvement लाए है अगर आप उसको M30S से compare करते है 6000 image की वैटरी है जो बहुत ही बढ़िया चलेगी आपको super AMOLED display मिलती है triple camera 48 megapixel के साथ में type C port है fast charging दिया है wide 1 का support है SAR value भी काफी कम है और जो processor है वो भी काफी top notch है जो gaming होगी वो आपकी काफी बढ़िया होगी तो कुछ इसते रगी का दोस्तो 15000 की अगर range का ये phone है Samsung की branding है तो मेरे सब से one of the best Samsung smartphone हो सकता है वैसे आप क्या खायल इस phone के बारे में honestly दोस्तों आप मुझे जरू से नीचे comment करके बताना और क्या चाहते है future में में इसके पर बनाओं वो भी आप मुझे जरू से नीचे comment करके बता सकते हैं वीडियो पसन आएगी दोस्तों तो like करना मिलते हैं आप से अगले वीडियो में एक ने वीडियो के साथ तिल देर भी ग्रेट डे एंड ऑल्वेस कीप स्मालिंग